हमारे दिन की शुरुवात सूरज के उगने से होती है, लेकिन सूरियास्त के बाद भी हमारा काम नहीं रुकता और अक्सर ये हमारी समस्या बन जाती है। पौराडे कथाओं और जोतिश के अनुसार सूरियास्त के बाद कुछ काम नहीं करना चाहिए। लेकिन आज की भाग दोड भरी जिंदगी में हम सभी कम से कम समय में काम को पूरा करना चाहते हैं। इसमें हम इन सब बातों पर ध्यान नहीं देते कि कुछ काम ऐसे भी हैं जिन्हें सूरियास्त के बाद बंद कर देना चाहिए। अगर आप लगतार परेशान रहते हैं या आपकी समस्या ठीक नहीं हो रही है तो आपको इन गलतियों को तुरंट सुधार लेना चाहिए। तो आईए हम आपको बताते हैं कि सूरियास्त के बाद कौन से काम नहीं करने चाहिए। रात में कपड़े धोना जोति शास्तर के अनुसार कपड़े धोने का सही समय सुभे का होता है। रात में कपड़े ना धोएं जब आप सुभा कपड़े धोते हैं तो ये उन्हें धूप में सुखाने में मदद करता है। साथी जो कपड़े रात में धोय जाते हैं, उन्हें सुखाया नहीं जा सकता और उनकी महग भी नहीं जाती। ऐसा माना जाता है कि खुली हवा में सूरज ढलने के बाद कपड़े सुखाने से उनमें नकरात्मक उर्जा प्रवेश करती है। रात को सफेद दूद ना पिएं। दूद नाश्टे के लिए सबसे अच्छा पे माना जाता है। इससे आपका पेट दिन भर भरा हुआ मैसूस करता है। साथी शाम के समय दूद आपको नुकसान पहुचा सकता है। दरसल दूद की तासीर ठंडी होती है। अगर आप शाम के बाद दूद पीना चाते हैं तो हल्दी या केसर मिला कर लें। ये आपको स्वस्त रखेगा। सूर्यास्त के बाद ना लगाएं चंदन। बहुत से लोगों की आदत होती है कि वे सुभे नहाते नहीं हैं बलकि शाम को नहाते हैं। सबसे पहले ये जान लें कि पौराणिक कथाओं की अनुसार और स्वास्त की द्रिष्टी से सुभस नान करना सबसे उप्युक्त माना गया है। फिर भी अगर आप शाम को नहाते हैं तो गलती से भी सिर पर चंदन ना लगाएं क्यूंकि इससे स्वास्त खराप हो सकता है। भोजन को ढखना ना भूलें। यदि दूद या भोजन रात में पच जाता है तो उसे खुला नहीं छोड़ना चाहिए। इसे हमेशा धकन से धक कर रखना चाहिए। अगर खुला छोड़ दिया जाए तो नकरात्मक उर्जा भोजन या दूद में प्रवेश कर सकती है। इसके अलावा इसमें कुछ गंदगी भी हो सकती है जो आपके शरीर पर बुरा असर डालती है। सूर्यास्त के बाद शेव ना करें। इन कारणों से सूर्यास्त के बाद ये कारें नहीं करने चाहिए। तो दर्शकू आज का सवाल आपके लिए ये है कि क्या आप बता सकते हैं कि प्रिथ्वी से सूर्य लगभग कितनी दूर है। आप इसका जवाब हमें नीचे कॉमेंट बॉक्स में दीजे। हमें आपके जवाब का इंतिसार रहेगा। आपके जवाब कितनी दिजे।